Hello friends, welcome to my channel, welcome to Finacle 10 tutorial. दोस्तों, जो फ्रीज होता है Finacle 10 में, वो आपको पता है कि Finacle 10 में फ्रीज हम लोग करते हैं, डेबिट फ्रीज हो, क्रेडिट फ्रीज हो, या फिर आप कह सकते हैं टोटल फ्रीज हो। लेकिन बात यह है कि आप अगर जानना चाहते हो फ्रीज का टोटल हिस्ट्री, मतलब कितना बार हुआ है, कब हुआ है, क्या हुआ है, किस लिए हुआ है, पूरा डिटेल्स आपको मिल जाएगा। एक मेनू है, इस वीडियो में मैं बताऊंगा वो मेनू। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। और जो लोग मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, kindly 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 subscribe my channel immediately, क्योंकि सब्सक्राइबर भी बढ़ता रहे और चैनल भी चलता रहे। तो यहाँ पे log in to Finacle CBS and click in menu shortcut field. Menu shortcut field में आपको क्लिक करना है। यहाँ पे आपको टाइप करना पड़ेगा क्या, देखिए तीन चार मेनू हैं, आप देख सकते हैं। यहाँ पे अगर आप एच ए सी आई जो टाइप करेंगे for S B N C D, savings या करंट अकाउंट के लिए आपका मेनू है एच ए सी आई। आप अगर टर्म डिपॉजिट के बारे में जानना चाहते हैं तो मेनू है H A C I T D. आप अगर लोन्स के लिए, लोन्स अकाउंट में कितना बार फ्रीज हुआ है, फ्रीज का टोटल हिस्ट्री आपको जानना है, तो इसके लिए मेनू है H A C I L A. मुझे क्या करना है, सेविंग्स अकाउंट के डिटेल्स जानना है, तो मैंने यहाँ पे टाइप कर लिया है H A C I. H A C I type करने के बाद आपको गो बटन को क्लिक करना है। गो बटन क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पे आपका एक पेज आएगा। यहाँ पे आपको अकाउंट नंबर देना है जिस अकाउंट के बारे में आप जानना चाहते हो। आफ्टर that again आपको क्या करना पड़ेगा, गो बटन क्लिक करना पड़ेगा। गो बटन क्लिक करने के बाद देखिए आपका एक पेज यहाँ पे ओपन हो गया है। यहाँ पे देख सकते हैं बहुत बड़ा पेज है। यहाँ पे बहुत सारा टैब है, एडिशनल इन्फो एक टैब है, उसको आपको क्लिक करना पड़ेगा। क्लिक करने के बाद देखिए आप देख सकते हैं user can view last freeze date here. Last आप कब फ्रीज किए हो वो डेट आप देख सकते हो। User can view last unfreeze date here, मतलब क्या होता है, एक अकाउंट हो सकता है बहुत बार फ्रीज हम लोग किए हैं, तो लास्ट कब आप फ्रीज किए हो उसका डिटेल्स भी आप देख सकते हो, और लास्ट कब अनफ्रीज किए हो उसका डिटेल्स भी आप यहाँ से देख सकते हो। और यहाँ पे रीज़न भी लिखा रहेगा किस कारण से, what is the reason behind that, किस कारण से फ्रीज किए हो। फ्रीज का कोड एक्चुअली यहाँ पे रहेगा। User can view last freeze code of a frozen account here. Freeze का कोड क्या है वो भी रीज़न वन में लिखा रहेगा। और नीचे में देख सकते हैं नोट्स करके एक है, यहाँ पे देख सकते हैं, user can view freeze reason of the frozen account here. मान लीजिए नील के वाई सी I D, ये भी यहाँ पे आप देख सकते हैं। के वाई सी अपडेशंस अगर पेंडिंग है उसके वजह से अगर फ्रीज है तो वो भी ऑप्शंस आप देख सकते हो। UCIC, अगर एक कस्टमर के अंदर, एक कस्टमर का बहुत सारा कस्टमर आईडी है, उसको आप मार्ज करना चाहते हो, मार्ज करने के लिए जो प्रॉब्लम क्रिएट होता है UCIC, बहुत सारा कस्टमर आईडी होने के वजह से जो प्रॉब्लम होता है उसके वजह से भी फ्रीज हो सकता है। तो ये भी कारण यहाँ पे लिखा रहेगा। तो बहुत का बहुत सारा रीज़न हो सकता है फ्रीज के लिए। तो मैंने एक वीडियो अलग सा बनाया है how to freeze the account. तो यहाँ पे आप हिस्ट्री देख सकते हो। तो friends, hope you understand what is the menu to get all the details, last freeze, unfreeze and what is the reason code and what is the reason behind that. ये सब चीज़ आप देख सकते हो। It may be savings और करंट, सेविंग्स और करंट का मेनू अलग है, लोन अकाउंट का अलग मेनू है, फिर आपका डिपॉजिट के लिए अलग मेनू है। So friends, hope you understand, hope you like the video, and if you like the video then don't forget to subscribe my channel, like, share and comment. Thank you.